टोप हत्यारी जल्विधुद परियोजना EPS कंपनी में काम करते वे शर्मिक की मौत पीडित परिवार विधायक विकास नगर नहीं डिया सहयो का अश्वासन बता दे कि यमना नदी पर बन रही 120 मीगवाट शम्ता की वियासी हत्यारी जल्विधुद परियोजना का काम इन दिनों अंतिम चरण में हैं विपारी जल्विधुद परियोजना EPS कंपनी हतियारी में तीसरी मंजिल में काम करते हुए कटा पत्थर निवासी शर्मिक की मौत हो गई थी जिसको लेकर गाउवालों में ये जल्विधुद परियोजना के प्रती काफी आक्रोश था गाउवालों का आरोप था कि कंपनी की द्वारा शर्मिक को सुरक्सा सेफटी के नाम पर कोई सामान नहीं दिया जाता है जिससे शर्मिक को काम करते हुए किसी भी दुरगटना का सामना करना पड़ता है आज इसी तरह एक शर्मिक ने जल्विधुद परियोजना पर कारे क करते हुए अपनी जानगवादी तुक्षटना में मिर्थिव हुई है बहुत दुखद है और बहुत कच्चा परिवार उसका बेटा बहुत छोटा है और तीन बेटी है तो चार विवायोग्य बेटी है तो बहुत गंभिर संकट परिवार के सामने इस लिए जीतने भी लेव बेनिफेड किसी भी स्रोग से हो सकते हैं सुइककेनों कर 아raq वह सारे के सारे लेवर बेनिफेड पीडीत परिवार को दिए जाएं sis市ए तो प्रिंशेंस हो प्रिंसिल गांट्रेक्टर की तरप कोई क्लेम बनता हो सब कंलेटर के विरुत कोई क्लेम बनता हो और परियोजना के जो संचालक हैं उनकी तरफ कोई क्लेम बनता हो इस परिवार को इस असीम कस्ट की घड़ी में जो भी संभाव होगा वो हर संभाव मदद उनको पहुंचाई जाएगे और बाकाइदा उसके लिए जो उनके परिवार के लोग है नाते रिस्तदार है सगे संबंदी हैं उनसे निश्चित रूप से सबसे निरंतर संपर्क भी किया जाएगा और किसी भी जट में अधिकास अधिकास लोग जो है वो उनका पी अपनी करता